चले बात कुछ और खबरों की करते हैं कोरोना संक्रमण के खत्रे के बीच शाफसन पर शाफसन सभी लोगों से जादा से जादा घर पर रहने की अपील कर रहा है बेवजा घर से बाहर निकलने पर भी मना ही की जा रही है लेकिन इन सब के भी सड़क पर रह रहे बेघर लोगों का क्या जिनका आसरा ही सड़क हो और आसमान ही उनकी छत हो रिपोर्ट देखिया सड़क पर फुटपात पर जोपड़ी में गुजर बसर करने को मजबूर ये लोग कोरोना के मारे हैं जो बीते कई महीनों से इस हाल में जीने को मजबूर है बलासपूर का शायद ही कोई ऐसा कोना बचा हो जहां इन बे सहारा और बेबस लोगों के भीड नहीं दिखती हो लेकिन इनका हाल चाल लेने के लिए ना विधायक हैं ना मंत्री और ना ही शासन प्रशासन का नुमाइंदा तकलिफ होती है यह लोग समाज सीवी लोगों की मदद से अपना गुजर बसर कर रहे हैं कलेक्टर साहब ने भी समाज सीवी संगठन लेगम और समाज कल्यार विभाग को इनके रहने और खाने की व्यवस्था को सुनिश्चित करने के फर्मान तो जारी किये लेकिन सड़क पर निकल कर हालत जानने की जहमत इन्हों ने भी नहीं उठाई चुरुआती कोरोना काल में भी हमने ऐसी तस्कीरों को आपको दिखाया था लेकिन महीनों गुजरने के बाद भी जिम्मेदारों की संवेदन शीलता शायद जागी नहीं ये बेबस आज भी छट और दो जून की रोटी के लिए तरस रही है बलासपूर से श्याम पाठक के साथ टीम निउस स्टेट